आज की वड़ी में आपको दिखाने वालो हूं All-In-One Machine जिसके अंदर गण्ये का जूफ पी निकल जाएगा मौसंबी का जूफ पी निकल जाएगा संद्रे का जूफ पी निकल जाएगा और आपका जो गाजर है गाजर का जूफ पी निकल जाएगा और बीट, बीट का जुस्ट भी निकल जाएगा, तो all-in-one मफीन है, एकी मफीन लेके आप सारा काम कर सकते हो और बहुत ही प्रॉस्पटेबल उजनेस कर पाओगे, यह मफीन की जो खास पात में आपको बताओ, यह मफीन अल अवर इंडिया में सबसे कम किमद में आपको मिल जाएगा, और इसकी किमद इतनी कम है इतनी कम है आप आसानी से इसको खरिच पाओगे, तो सबसे पहले इस मफीन का लाइव टिस्टिंग करेंगे, किस तरह मफीन काम कर आए, आज मैं आप पहले सबसे पहले गंडे की कॉलिटी में दिखा हूगा, सबसे पहले रोलर को कर दिया है मैंने, इसको ओपन करके ही मैं आज दिखाने वाला हूँ सारा जी, मसिन को ओन कर दिया है, इसकी कॉलिटी आप रोलर के देख सकते हो, एक बार के अंदर पूरा गंडा करस्ट हो जाएगा, यहां पर दिख सकते हो, एक अनना जाएगा सीधा कूलिंग टैंक के अ डिखा देता हूँ, देखें, बैक् टूबैक गंडा डाल रहा हूँ यहां पे आपके लिए, देखें और एक गंडा हमने डाल दिया, इसकी कॉलिटी देख सकते हो, सिधा जा रहे है सिधा पूलिंग टैंक के अंदर, पूलिंग टैंक में जाने के बाद, यहां से मेरा से एक डम फ्रैस होके आ गया और यहां पर आपको काउंटिंग मिल जाएगा यहां पर अठ्छा ग्लास मेरे बेचे हुई आपको मिल जाएगा यहां पर देखा मेरा गन्ने का जूस मेरे को मिल गया है देखे इसका कलर भी आप देख सकते हो अप में निकालने वाला हूँ है आपने ले लिया है सबसे पहले फिए सक्थे हो आप इसके इंदर में डाल हो गा लेमति आप возь 배 preciso कर से हैं एसे करके और इसके नदर में मॉसम भी कर जाएगा अब है का मैं एक आपर से प्रेश करोगा यहां पर आपको मौसमभी का जूस मिल जाएगा यह पर दरहे लिए मौसमभी का जूस आ गया और यहां पर और औरrones 서्वें आपको इसके अंदर और में में दिखाने वाला हूं जिसके इंपर निकाले के मुझार आई ने ले लेते करके घाज連 comprende अब दोनों का मिक्स निका लेगे देखिये मसीन को सबसे फ़हले इस मस इंद को न किया मैं ने इस मसा पॉप करते ही इसके नरेके आधा करके डालोगा देखिए अभी मैं इसके में गलास रख देता हूं कि देख टूबेक मैंने गाजा डाल दिये इसको मैं प्रेस करूगा दिखिए अब मैं आपके लिए निकाल देता हूं अब मैंने लिए बीट कि देख टूबेक डाल देते हम कि देख सकते हैं यहां पर हमारा दूफ है वह निकल रहा है कि देखिए हमारा दूफ है वह निकलना अफसाथ है कि देखिए है और इस जूफ निकालने के बाद आज हमारे पास अभी पड़े तीन टाइप के जूफ जो है मिक्स मौसंबी का जूफ एक गंडे का जूफ यहां पर मौसंबी का जूफ भी रेडी हो गया अब मेरे को इसको ठंडा करना है देखिए इसको मैं ठंडा करकी नि करना है तो इसके अंदर कूलिंग सुस्ट्म लगा हुआ है यहां पे देखो की आपको मौसंबी का जूफ हो का वह ठंडा होके आ जाएगा यहां पर देख सकते हो मौसंबी चूफ यह गंडा होके आ tik एक साइड पर गन्ने का जूस दूसरे साइड पर अंदर मोसंबी का जूस और उसके साथ आपको गाजर का जूस भी आपको ठंडा करना है तो तीन नोजल बाला मशीन आता है उसके अंदर आप गाजर का जूस भी जूस आप ठंडा कर पाओगे तो इसके अंदर आप सारी सिस なたien इससे आप सकते हो यहां पे आपको आपका जो ड्रोवकर हो और भी यहां पे आप कैस कांटर्स ज्सक्ति रखना चाहिए, और एके शूरेज भी तो उन वह अपर उपर उपर्स साहिई पे शूरेस तो यहां पे आप बढ़िए आपको मसीन चाहिए जिसके अंदर आप गाजर का जूप कता तो परहां चाहिए आपको चाहिए एंद नार्यल कहाने के लिए युकन गीनमर्जस परहां प्षा भाल्जन है वाश है तो ऐसे आपको बड़ा कॉलीटी में मस्रीन चाहिए तो यहां पर नीचे वाले नंबर की उपर कॉल कर सकते हो और आपका मसीन जो